Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे पांच बेस्ट एंटीबायोटिक दवाइयों के बारे में। तो हम सीखने वाले हैं और पांच सबसे अच्छी एंटीबायोटिक दवाइयों के बारे में कि जो अलग अलग बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए यूज़ की जाती है। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्माकोलॉजी के साथ और सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके dose, side effect, warning and contraindications को एक साल तक, वो भी काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में PharmaRocks के ऐप पर। तो Android user Android app download करें, आईफोन यूज़र ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर nine zero one six three one two zero two zero number पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। साथ ही हमारे सेकंड चैनल जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन्स को जरूर से सब्सक्राइब करें और वहाँ पे देखिए अलग अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को अच्छी पिक्चर क्वालिटी के साथ, वो भी हिंदी में एक्सप्लेन की हुई स्टोरी के साथ। तो अभी सब्सक्राइब करें हमारा सेकंड चैनल, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अब समझिए Antibiotics के बारे में। तो Antibiotics ऐसे क्लास की दवाइयाँ हैं कि जिसको हम एंटीबैक्टीरियल या फिर antimicrobial Agents कहते हैं, कि जो स्पेशली जो अलग अलग बैक्टीरियाज के कारण होने वाले इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए यूज़ की जाती है। कि जितने भी अलग अलग bacterial infections होते हैं उनके इलाज में ये Antibiotics दवाइयाँ यूज़ की जाती है। तो और ये जो Antibiotics होते हैं वो कुछ टैबलेट के फॉर्म में भी अवेलेबल होते हैं, उनके सिरप्स भी होते हैं, कैप्सूल्स होते हैं और इंजेक्शंस के फॉर्म में भी अवेलेबल होते हैं। तो ये मेडिकेशन अपना काम कैसे करती है? तो जो हार्मफुल बैक्टीरिया होते हैं कि जो किसी बीमारी के लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो उनकी जो ग्रोथ है उनको कम करता है ये मेडिकेशन, और, और साथों साथ उनको किल भी करता है कि जिससे ये Antibiotics लेने के बाद वो बैक्टीरिया का इन्फेक्शन जो है वो धीरे धीरे कम हो जाता है। और कई बार बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए और साथों साथ उसको प्रिवेंट करने के लिए भी, कि प्रिवेंशन के लिए भी और उसके इलाज में भी ये मेडिकेशंस जो है वो यूज़ की जाते हैं। तो ये दो खास आपको याद रखने हैं Antibiotics के बारे में। अब समझते हैं उसके अलग अलग यूजेस के बारे में। तो सबसे पहले जो एक्ने होता है उसके इलाज में भी एंटीबायोटिक यूज़ की जाती है। ब्रोंकाइटिस के कंडीशन की जो एक रेस्पिरेटरी ट्रैक का इन्फेक्शन है और फेफड़ों में जो इन्फेक्शन होता है, फिर जो कंजक्टिवाइटिस की जिसको पिंक आई कहा जाता है, उसके अलावा जो ओटाइटिस मीडिया मतलब कि जो हमारे कान के अंदर जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है उसके इलाज में भी ये यूज़ की जाती है। फिर एस टी डीज़ के इलाज में भी ये यूज़ किया जाता है।
फिर जो स्किन है और हमारी जो सॉफ्ट टिश्यूज़ होते हैं उसकी इन्फेक्शन, मतलब कि जो स्किन के ऊपर कुछ ऐसे बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है या फिर कोई घाव हुआ है और वहाँ पे आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन को प्रिवेंट करना है या फिर घाव जल्दी से आपका भर जाए तो और घाव सुखाने के लिए भी ANTIBIOTICS दवाइयाँ यूज़ की जाती है। फिर जो स्ट्रेप थ्रोट की कंडीशन, मतलब कि गले में खारास या फिर वहाँ पे सूजन होना, स्ट्रेप्टोकोकल फेरेंगाइटिस जो कंडीशन कहते हैं कि जो बैक्टीरियल के कारण जो गले में इन्फेक्शन होता है, ट्रैवलर्स डायरिया मतलब कि जो दस्त की कंडीशन होती है, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन या फिर आरटीआई की जो हम कंडीशन कहते हैं, आपके यूरिनरी ट्रैक में जब इन्फेक्शन होता है, तो यह सभी कंडीशन को ट्रीट करते हैं अलग अलग ANTIBIOTICS दवाइयाँ। तो आज के लेक्चर में हम स्पेशली ऐसे पांच ANTIBIOTICS दवाइयों के बारे में डिस्कस करेंगे कि जो सबसे बेस्ट है और बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती है और उनके रिजल्ट्स भी आपको काफ़ी बेहतरीन मिलते हैं। तो सबसे ऊपर टॉप पे है वो है Azithromycin, और सेकंड है Cefixime के टैबलेट यूज़ करो सेफालोस्पोरिन क्लास के ANTIBIOTICS में से, या फिर Ceftriaxone का इंजेक्शन भी आप यूज़ कर सकते हैं। दोनों की जो इफेक्ट है वो आपको सिमिलर मिलती है। अगर पेशेंट टैबलेट ले सकते हैं तो आप टैबलेट दे सकते हैं Cefixime के, या फिर अगर आपको उसको इंजेक्शन फॉर्म में मेडिकेशन देनी है तो Ceftriaxone का भी इंजेक्शन मार्केट में अवेलेबल है। Levofloxacin एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन बनता है तीसरे नंबर पे। और चौथा है वो Ofloxacin एंड ornidazole का कॉम्बिनेशन, और पांचवा हम देखें तो Amoxicillin एंड clavulanic acid का जो कॉम्बिनेशन आता है। तो ये पांच ऐसे बेस्ट एंटीबायोटिक दवाई है कि जो बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ट्रीट करते हैं और इनको खासकर ब्रॉड स्पेक्ट्रम कहा जाता है क्योंकि उनकी जो एक्टिविटी है बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए होती है, एज वेल एज जितने भी अलग अलग टाइप के ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया फिर ग्राम नेगेटिव दोनों टाइप के जो बैक्टीरियाज होते हैं इनको ट्रीट करने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो यूज़ की जाती है। तो इनके कारण जो इन्फेक्शंस होते हैं उसको ट्रीट भी करता है और प्रिवेंट करते हैं ये ANTIBIOTICS. तो शुरुआत करते हैं Azithromycin से। तो अगर आप उसके 250 मिलीग्राम के टैबलेट यूज़ करते हैं तो इस तरह से आपको टोटल छः टैबलेट्स दी जाती है पैकिंग के अंदर। तो 250 एम जी बी डी मतलब कि एक टैबलेट आप सुबह खाते हैं, एक शाम को खाते हैं, तो ये ये हो गया आपका डे वन के लिए। उसी तरह से ये डे टू की दो टैबलेट्स और ये डे थ्री की दो टैबलेट्स, तो एक सुबह खाओ और एक शाम को। तो वन ज़ीरो वन इस तरह से हो जाता है प्रॉपर अगर आप 250 एम जी का यूज़ करते हैं तो डेली दो टैबलेट्स पेशेंट लेता है ये 250 एम जी में। फिर पाँच सौ एम जी है तो सिर्फ एक ही टैबलेट है, इसलिए आप देखो पैकिंग के अंदर आपको सिर्फ ये एक टैबलेट दी गई है और ये टैबलेट ये मान लो ये डे वन का, ये डे टू का और डे थ्री का, तो मैक्सिमम आपको तीन दिन तक ही ये एंटीबायोटिक लेनी है Azithromycin. ज़्यादा दिनों तक लेने से आपको उसके कुछ मेजर SIDE EFFECTS जो है वो हो सकते हैं। बट यूजुअली तीन दिन तक आप ये मेडिकेशन लेते हैं तो आपका इन्फेक्शन ठीक हो जाता है। आगे जो है वो Cefixime है कि Cefixime जो है वो 200 मिलीग्राम जितना टैबलेट जो होता है तो दिन में दो बार की एक टैबलेट जो है वो आप मॉर्निंग में लेते हैं, एक इवनिंग में, ये हो गया डे वन के लिए। फिर उसी तरह से ये डे टू का कॉम्बिनेशन, ये डे थ्री, फोर और फाइव, पाँच दिन तक आप इस तरह से मॉर्निंग और इवनिंग में एक एक टैबलेट जो है वो खा सकते हैं। फिर आ, कुछ ऐसे केसेस है कि जहाँ पे वन से डे देना है तो और चार सौ एम जी के जो उसके टैबलेट होते हैं वो पेशेंट वन से डे के तौर पे लेता है, या फिर दो सौ मिलीग्राम के जो टैबलेट है तो उसको बीडी मतलब कि दिन में दो बार के तौर पे आप उसको यूज़ कर सकते हैं। और ख़ास ध्यान ये रखना है कि अगर आप बच्चों के लिए इसको यूज़ करते हैं, उसके जो ड्राई सिरप्स आते हैं या फिर उसके जो सिरप या फिर सस्पेंशन फॉर्म होते हैं तो वो रहता है चार से लेकर आठ मिलीग्राम पर केजी पर डे के हिसाब से उनके लिए DOSE बनेगा। फिर जो Ceftriaxone है जो इंजेक्शन के फॉर्म में है तो 250 mg उसका सिंगल DOSE भी लगाया जाता है इंट्रामस्कुलरली गोनोरिया के इलाज में। फिर दूसरे इन्फेक्शन समझिए कि यूटीआई है, सॉफ्ट टिश्यूज में इन्फेक्शन है, स्किन इन्फेक्शन है, घाव सुखाना है आपको, या फिर किसी सर्जरी के बाद प्रिवेंशन करना है इन्फेक्शन, या फिर सर्जरी से पहले या कोई किसी भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ट्रीट करना है तो एक से लेकर दो ग्राम इंट्रावेनसली या फिर इंट्रामस्कुलरली पर डे दिया जाता है। तो मैक्सिमम दो ग्राम जितना जो है वो पर डे के तौर पे ये इंजेक्शन जो है वो लगाया जाता है। तो ख़ास कर ध्यान ये रखा जाता है कि आप उसको लो DOSE से स्टार्ट करें और बच्चों के लिए 75 फाइव एम जी पर के जी के हिसाब से DOSE जो है वो कैलकुलेट किया जाता है। अगर Ceftriaxone का किसी को रेजिस्टेंस है तो कॉम्बिनेशन सुलबैक्टम या फिर टेजोबैक्टम के साथ उसका कॉम्बिनेशन भी जो है वो बनाया जा सकता है। आगे देखते हैं तीसरा जो एंटीबायोटिक है वो है Levofloxacin. तो Levofloxacin भी बहुत ही पॉपुलर है कि उसको यूरिनरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शंस के लिए सबसे ज़्यादा जो है वो प्रीफर किया जाता है कि अगर आपको यूरिन इन्फेक्शन हुआ है या फिर दूसरे भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो उसको ये मेडिकेशन ट्रीट करता है। और स्पेशली पचास एम जी आप दिन में एक ही बार लेते हैं तो आपका इन्फेक्शन जो है वो आसानी से ठीक हो जाता है कि ये टैबलेट जो है वो डे वन के लिए, फिर डे टू, फिर three, four, five, six, seven, eight, nine और टेन। तो इस तरह से आप दिन में एक ही टैबलेट जो है वो खाते हैं और इससे आपका ट्रीटमेंट हो जाता है।
जो जो लेटेस्ट मूवी है कि स्पाइडरमैन नो वे होम, उसको हमारी जो सेकंड चैनल है वहाँ पे आप जो है वो देख सकते हैं कि जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन। ज़रूर से वो चैनल को आप सब्सक्राइब करें और अलग अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को देखें हिंदी में, वो भी अच्छी फीचर क्वालिटी के साथ। तो अभी सब्सक्राइब करें हमारा second channel Hollywood to Hindi explain. आगे समझते हैं और चौथा एंटीबायोटिक की जिसका नाम है Ofloxacin एंड ornidazole, कि जिसके DOSE की हम बात करें तो Ofloxacin जो रहता है वो ये टैबलेट के अंदर रहता है 200 सौ एम जी जितना, और जो दूसरा जो मेडिकेशन है ornidazole वो उसके अंदर रहता है 500 मिलीग्राम जितना। तो उसका जो DOSE रहता है कि जो मिनिमम DOSE में समझो कि आप यूज़ करते हैं तो 200 सौ एम जी वन से डे या फिर 500 सौ एम जी का ये वन से डे या फिर दिन में दो बार। तो मैक्सिमम मिनिमम DOSE की हम बात करें तो एक टैबलेट जो है वो आप ले सकते हैं टू टाइम्स अ डे। और लेकिन जो मिनिमम DOSE है वो यहाँ पे इस तरह से समझिए कि मिनिमम DOSE आप ले सकते हैं एक टैबलेट और दिन में एक बार। तो यहाँ पे जो हम देख रहे हैं कि अगर आप ये जो टैबलेट लेते हैं तो ये दिन में एक बार लीजिए, फिर ये दूसरी टैबलेट दूसरे दिन, उस तरह से आप एक टैबलेट दिन में एक बार ले सकते हैं या फिर मैक्सिमम DOSE के तौर पे एक टैबलेट जो है वो दिन में दो बार जो है वो पेशेंट ले सकता है। मतलब कि एक टैबलेट ली आपने मॉर्निंग में ली तो दूसरा इवनिंग में, इसी तरह से आप कर सकते हैं कि एक मॉर्निंग में लिया, एक फिर आपने एक इवनिंग में लिया, एक मॉर्निंग इवनिंग, इस तरह से भी आप उसको ले सकते हैं। फिर पांचवा जो है वो Amoxicillin एंड clavulanic acid का जो कॉम्बिनेशन, तो वो ऑगमेंटिन का जो आपको पता होगा काफ़ी पॉपुलर इंजेक्शन है, तो पॉइंट ट्वेंटी फाइव से लेकर वन ग्राम टी डी एस, मतलब कि दो सौ पचास एम जी जो है वो दिन में तीन बार, तो दो सौ पचास एम जी इंटू थ्री हम करो तो सात सौ पचास मिलीग्राम जितना होगा उसका मिनिमम DOSE, और, और वन ग्राम मतलब कि वन थाउजेंड एम जी वो भी दिन में तीन बार, मतलब कि हो जाएगा वो थ्री थाउजेंड मिलीग्राम जितना, मतलब कि तीन ग्राम जितना पर डे। तो सात सौ पचास मिलीग्राम और उसका मिनिमम DOSE रहेगा और मैक्सिमम तीन हज़ार मिलीग्राम जितना DOSE रहेगा एक दिन के लिए। तो इस तरह से जो है उसका DOSE जो आप कैलकुलेट करके यूज़ कर सकते हैं। और जब आईवी में आप लगाते हैं तो डाइल्यूट किया जाता है सोडियम क्लोराइड का जो आईवी इन्फ्यूज़न होता है उसके साथ कि जो नॉर्मल सलाइन सॉल्यूशन जो हम कहते हैं कि जो पॉइंट नाइन परसेंट होता है उसके साथ ये कॉम्बिनेशन में दिया जाता है डाइल्यूट करके।
और ये जो है वो सिंगल डोज के लिए होता है और जब भी आपको उसको यूज़ करना है तभी उसको डाइल्यूट करें, और पहले से उसको डाइल्यूट करने की ज़रूरत नहीं है। फिर इसी के टैबलेट्स भी अवेलेबल है कि जिसके अंदर आप देखो तो amoxicillin and potassium clavulanate combination में होते हैं। तो ये जो टैबलेट्स है कि जो मेगामॉक्स सीवी करके काफ़ी एक पॉपुलर ब्रांड है, या फिर सिपमॉक्स सीवी का आप यूज़ करो, जो भी आपको इजीली अवेलेबल हो। तो एक टैबलेट या फिर दो टैबलेट जो आप खा सकते हैं। और यूजुअली जो एक टैबलेट है वो दिन में दो बार जो है वो पेशेंट ले सकते हैं। तो मैक्सिमम जो है वो आप तीन दिन तक जो है उसका डोज ले सकते हैं, एक मॉर्निंग का, फिर एक ये इवनिंग का, एक मॉर्निंग इवनिंग मॉर्निंग और ये इवनिंग। तो मैक्सिमम जो है वो आप ये जो छः टैबलेट्स ये आप यहाँ पे जो देख रहे हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा थ्री डेज़ तक यूज़ करें और मैक्सिमम डोज के अंदर, और मिनिमम डोज में कोई उसको यूज़ करता है तो सिक्स डेज़ तक सिर्फ दिन में एक ही बार, वो भी समझो कि आप मॉर्निंग में खाते हैं और या फिर आप इवनिंग में लेते हैं, तो इस तरह से इसका डोज होगा। अब बात करते हैं कुछ SIDE EFFECTS की कि जो अगर आप ANTIBIOTICS लेते हैं तो उसके कारण जो है आपको जी घबराता है, कई बार उल्टी हो जाती है, एपिगैस्ट्रिक पेन मतलब कि पेट में दर्द जैसा फील होता है, फटीग मतलब कि थकान जैसा महसूस करते हैं आप, इनडाइजेशन मतलब कि अपाचन जैसी कंडीशन, खाना डाइजेस्ट नहीं हुआ है ऐसा आप फील करो। कुछ लोगों को डायरिया मतलब कि दस्त हो जाते हैं, सीने में जलन जैसी कंडीशन होती है, या फिर आपकी भूख जो है वो कम हो जाती है। तो कई बार ANTIBIOTICS के साथ कॉम्बिनेशन में जो है वो प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स भी कई बार दिए जाते हैं, या फिर कोई मल्टीविटामिन्स टैबलेट्स भी कॉम्बिनेशन में दिए जाते हैं, या फिर एच टू एंटागोनिस्ट के तौर पर रेनिटिडिन है, सिमेटिडिन, फेमोटिडिन जैसे दवाइयाँ भी उनके साथ कॉम्बिनेशन में यूज़ की जाती हैं। अब बात करते हैं कुछ उसके WARNINGS की। तो अगर किसी को ANTIBIOTICS मेडिकेशन दी जाती है तो कौन से वार्निंग एंड प्रिकॉशंस आपको ध्यान रखने होंगे। तो सबसे पहले ऐसे टाइप के पेशेंट के जिनको हार्ट की बीमारी है, या फिर जो कार्डियोवास्कुलर सिस्टम रिलेटेड जो हम बीमारियां कहते हैं कि आपके हृदय संबंधित बीमारियां, या फिर जो आपके रक्त के जो सर्कुलेशन के रिलेटेड जो प्रॉब्लम है, हार्ट या फिर ब्लड के जो वेसल्स होती है उसके रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, तो ये मेडिकेशन आपको प्रिकॉशंस के साथ मेडिकल सुपरविज़न में ही यूज़ करनी चाहिए। अगर आपका लीवर ख़राब है तो भी सेम कंडीशन आपको फॉलो करनी है। किडनी फेलियर के पेशेंट है, और फिर प्रेगनेंसी की कंडीशन है, या फिर आपको एलर्जी है ANTIBIOTICS की, या फिर आपको आईबीएस का प्रॉब्लम है, या फिर आपको अल्सर है आपके स्टमक के अंदर, तो ये सब चीज़ें एज अ वार्निंग या फिर प्रिकॉशंस के तौर पे आपको ख़ास याद रखनी होती है कि जब भी ANTIBIOTICS दवाइयाँ आप यूज़ करते हैं।
तो सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। मेडिसिन कोर्स एक्सेस करें PHARMAROCKS के ऐप पर और सीखे दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, dose, side effect, warning and contraindications को एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में सीखे दवाई बीमारियों के बेसिक यूज़ के बारे में, दवाइयों कौन सी दवाइयाँ बीमारी में यूज़ होती है उनके basic use, dose, side effect, warning and contraindications को एक साल तक और व्हाट्सएप कर सकते हैं nine zero one six three one two zero two zero पे, या फिर Android user Android app download करें आईफोन यूजर ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर और nine zero one six three one two zero two zero number पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। Good luck and all the best.